पाँच सौ से ज़्यादा वर्षों के लंबे इंतज़ार और संघर्ष के बाद वो ऐतिहासिक पल आया। आज पाँच अगस्त दो हज़ार बीस को अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि के स्थान पर भव्य श्री ram mandir का शिलान्यास किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कर कमलों से विधिवत पूजा अर्चना के साथ वहां पर शिलान्यास किया गया। क्योंकि कोरोना का काल है, वरना हर व्यक्ति की यही इच्छा है कि आज के दिन वो अयोध्या जाए और अयोध्या जाकर भगवान श्री राम की जन्मभूमि को अपने मस्तक पर उस मिट्टी को लगाए, लेकिन इतना संभव नहीं है। इसलिए फिर भी जो खुशियां हैं वो छिपाए नहीं छिपती और खुशियां इजहार व्यक्ति करे बगैर नहीं रह सकता। हर जन्म में खुशी है। सनातन संस्कृति को मानने वाले, आस्था रखने वाले करोड़ों अरबों उन सभी लोगों के लिए आज एक दीपावली से कम पर्व नहीं है। इसलिए आज के दिन को लोग अप दिए जलाकर खुशी का इजहार कर रहे हैं, भगवान श्री राम में अपनी आस्था प्रकट कर रहे हैं और इस लंबे इंतज़ार की खुशियां मना रहे हैं, भगवान श्री राम का जयकारा लगा रहे हैं। आइए ऐसा ही एक माहौल का हम भी दर्शन करते हैं। इस वक्त मौजूद हैं हम सुजानगढ़ के रुपया वाला बालाजी मंदिर की गली में, जहाँ पर गली के लोग सुंदर सजावट, रंगोलियां सजाकर सड़क पर पूरे मार्ग पर एक सुंदर रंगोलियां उन्होंने सजाई है। दीपोत्सव मनाया जा रहा है, दीप जलाए जा रहे हैं, सुंदर सजावट की गई है और भगवान श्री राम के इस पावन मौके को दीपोत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। दीपक जला रहे हैं, दीपोत्सव मना रहे हैं। भगवान श्री राम के भव्य मंदिर, एक लंबे इंतज़ार के बाद भगवान श्री राम का अयोध्या में भव्य मंदिर बनने जा रहा है, उसका शिलान्यास आज हुआ है। बहुत खुशी है। कोरोना का काल है, इसलिए सभी अयोध्या नहीं जा सकते, इसलिए अपने अपने घरों या अपनी गली में ही अपनी खुशी मना रहे हैं, भगवान के प्रति अपनी आस्था और भक्ति को प्रकट कर रहे हैं। कोरोना के समय होने की वजह से सभी मास्क और सोशल डिस्टेंस का भी पालन यहाँ पर किया जा रहा है, क्योंकि चौदह वर्ष के वनवास के बाद भगवान श्री राम जब अयोध्या आए थे तो उस दिन दीपोत्सव अयोध्या वासियों ने मनाया था। और आज भी भगवान श्री राम लला अपनी जन्मभूमि पर पाँच सौ वर्षों से ज़्यादा लंबे इंतज़ार के बाद, संघर्ष के बाद उनका दिव्य मंदिर, भव्य मंदिर, जिससे सनातन संस्कृति जुड़ी है, आस्था जुड़ी है और रोम रोम में बसने वाले राम, पूरे ब्रह्मांड के हर रोम रोम में रमने वाले राम, सुंदर रंगोलियां सजाई गई है। भगवान श्री राम के भव्य मंदिर निर्माण शुरू होने के उपलक्ष्य में भगवान श्री राम के उस भव्य मंदिर का पुनर्निर्माण आज से शुरू हो गया है, शिलान्यास हुआ है। घर घर दीपक जलाए जा रहे हैं, लोग अपने गली मोहल्लों में दीपोत्सव मना रहे हैं, भगवान श्री राम के प्रति अपनी आस्था को प्रकट कर रहे हैं, क्योंकि आज का दिन एक ऐतिहासिक दिन है। लंबे इंतज़ार के बाद एक ऐसा दिन देखने को मिला।
ये देखिए, एक सुंदर कमल का फूल रंगोली के रूप में सुंदर सजाया गया है और दीपक से उसे सजाया जा रहा है। और सबसे अच्छी बात ये देखिए कि यहाँ पर कोरोना की वजह से जो संकट है उसका पूरी तरह से यहाँ पर एहतियात बरता गया है। कोई भी व्यक्ति नज़दीक नहीं खड़ा होता, सभी ने मास्क लगा रखे हैं। ऐसी एक सुंदर रंगोली, सुंदर रंगोलियाँ और दिव्य सजावट। रुपये वाले बालाजी मंदिर की गली का सुंदर दृश्य है। आज का दिन बहुत ही खास है। भगवान श्री राम इस न केवल आस्था, भक्ति, जीवन शैली हैं, पूर्वज हैं, जीने का आधार हैं। मनुष्य मात्र को जीवन शैली सिखाने के लिए भगवान श्री राम ने इस पृथ्वीलोक पर अवतार लिया। मर्यादा मनुष्य की क्या होती है वो सिखाने के लिए अवतार लिया। ऐसे मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के जन्मभूमि पर एक लंबे इंतज़ार और संघर्ष के बाद आज पुनर्निर्माण मंदिर का शुरू हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों से और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की उपस्थिति में सुंदर सजावट की जा रही है। पूरी गली की सुंदर सजावट, भगवान श्री राम की भक्ति में रंगा दीपोत्सव का त्यौहार मनाया जा रहा है। आतिशबाजी की जा रही है। कल पूर्व संध्या के उपलक्ष्य में भी यहाँ सुजानगढ़ में आतिशबाजी की गई थी। और ये देखिए कितनी सुंदर सजावट, दीपोत्सव मनाया जा रहा है। आज दीपावली मनाई जा रही है। दीपावली के दिन भगवान श्री राम चौदह वर्ष का वनवास पूरा करके आए थे और आज पाँच सौ वर्ष का पूरा वनवास करके भगवान श्री राम का मंदिर का निर्माण हो रहा है। भगवान श्री राम की दिव्य प्रतिमा चित्र के सामने भी दीपक जलाए गए हैं। भगवान श्री राम की भक्ति आरती की जा रही है आज के दिन। और ये मंदिर महंत हनुमान दास जी महाराज और ये नथुदास जी महाराज की फ़ोटो। जगह जगह सुंदर दीपक सजाए गए हैं। और ये रुपया वाले बालाजी मंदिर का सुंदर दृश्य। हनुमान जी महाराज प्रभु श्री राम के कलयुग में कार्य करने वाले हैं और हनुमान जी महाराज का यह मंदिर है। भगवान राम और सीता माता के साथ विराजित हैं और नीचे ही हनुमान जी महाराज की सुंदर प्रतिमा, जिसे रुपये वाले बालाजी के मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। और सभी देवी देवताओं की प्रतिमाएं आज जगमगा रही है।
ऐसा शुभ अवसर सदियों के बाद आया है। हाँ, रुपये वाले बालाजी मंदिर के महंत नथुदास जी महाराज। और यह है दीवारों में जो ये सिक्के लगे हुए हैं, इसी वजह से इसे रुपये वाले बालाजी का मंदिर कहा जाता है। ये देखिए पूरे इस शिवालय जो मंदिर के अंदर बना हुआ है, इस शिवालय के अंदर दीवारों में सिक्के जड़े हुए हैं और यह सिक्के जड़े होने की वजह से ही इसे रुपये वाले बालाजी का मंदिर कहा जाता है।
तो पटाखा छूटे ना आप डर लग गया।
बोले श्री रामचंद्र भगवान की जय, हनुमान जी महाराज की जय। श्री रामचंद्र कृपालु भज मन हरण दारुणं नव कंज लोचन कंज मुख पर कंज पद कंजारुणं कंदर्प अगणित अमित छवि नव नील नीरज सुंदर पटपीत मानव दलित रुचि सुचि नौमि जनक सुतावर। भज दीन बंधु दिनेश दानव दैत्य वंश निकंदनम रघुनंद आनंद कंद कौशल चंद्र दशरथ नंदनम। सिर मुकुट कुंडल तिलक चारु चारु अंग विभूषणम आजान भुज सर चाप दर्शन राम जित कर दूषणम। इति वदति तुलसीदास शंकर शेष मुनि मन रंजनम। मम हृदय कंज निवास करु कामादि कल दल रंजनम। मन जाहि राचो मिलहि सोवर सहज सुंदर सावरो। करुणा निदान सुजान शील स्नेह जानक रावरो। एहि भंति गौरी शीस सुनि सिय सहित हिय हर्षि अली। तुलसी भवानी पूज पुनि पुनि मुनित मन मंदिर चली। जान गोरी अनुकूल सिय हिय संजात कई। मंगल मंजल मूल बावन फरक। सियावर रामचंद्र भगवान की जय, श्री हनुमान जी महाराज की जय। ओम नमः पार्वती पतये, हर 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 महादेव।
बोल सियापति रामचंद्र भगवान की जय।
दीप सजाए जा रहे हैं। सुंदर भगवान श्री राम की जन्मभूमि अयोध्या में आज भव्य मंदिर का शिलान्यास किया गया और आज के इस खास अवसर पर पूरी दुनिया जहां पर सनातन संस्कृति को में आस्था रखने वाले लोग हैं, उनके लिए हर घर अयोध्या है। आज भगवान श्री राम का उत्सव मनाया जा रहा है। ऐसे ही उत्सव की आज तस्वीर देखने देखने और दिखाने के लिए हम यहाँ पर आए हुए हैं रुपया बाला बालाजी मंदिर की गली में, जहाँ पर मोहल्लेवासी दीप जलाकर भगवान श्री राम में अपनी आस्था प्रकट कर रहे हैं। मेरे साथ में राम कथा वाचक रघुवीर जी हमारे साथ में, उनसे थोड़ी सी बातचीत करते हैं। आप खुद राम कथा वाचक हैं, तो इन खास पलों के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
सर्वप्रथम kdh के सभी दर्शकों को जय श्री राम, जय श्री बालाजी की। देखिए, ये जो खास पल है इसके लिए हमारे पूर्वजों ने बहुत जतन किया है, बहुत प्रयत्न किया है। लगभग मैं कहूँ तो पाँच सौ वर्षों से ये चल रहा है कि वह भगवान का जो ram mandir है वो भव्य बने और सुसज्जित हो, एकदम बड़ा सुंदर ही बने। लेकिन उन्होंने जो अपने जीवन में निष्ठा से प्रयत्न किया, कार्य किया, शायद हो सकता है वो तो नहीं देख पाए, किंतु ये अवसर आज हमें मिला है। हमारे बहुत अच्छा भाग्य है कि हमें ऐसा अवसर देखने को मिला। और जो भारत में ये बड़ा महामारी का संकट है, इसके चलते हम अयोध्या तो जा नहीं सकते, किंतु हमने यहीं रहकर भगवान राम के लिए जो कुछ भक्तों से बन पड़ा, जो हमारे मन में इच्छाएं थी वो पूर्ण की और सभी ने मिलकर बहुत ज़ोरों शोरों से तैयारी की और भगवान के लिए जयकारे भी लगाए। कहते हैं, संतों ने कहा है, रामचरितमानस में तुलसी बाबा ने भी लिखा है कि भगवान सिर्फ प्रेम के लिए हैं, भगवान को किसी विशेष वस्तु की आवश्यकता नहीं है। और राम जी का तो संतों ने लिखा है कि राम ही केवल प्रेम प्यारा, जान लेऊं जो जान निहारा। राम तो केवल प्रेम के भूखे हैं। अपितु शंकर जी ने तो राम कथा में यह भी दर्शा दिया कि राम तो प्रेम के भूखे हैं, प्रेम से अपने भक्तों को पास में रखते हैं, किंतु उनकी एक विशेषता और है। पार्वती से कहा तो पार्वती जी ने पूछा, प्रभु बताइए राम जी की क्या विशेषता है? तो भगवान शंकर कहने लगे, उमा मैंने जहाँ तक समझा है तो भगवान शंकर कहने लगे कि हरि व्यापक सर्वत्र समाना, प्रेम ते प्रगट होई में जाना। जहाँ प्रेम होता है भगवान वहाँ प्रकट हो जाते हैं। तो हमें जो ये संकट है कोरोना का, तो उसको देखते हुए हम अयोध्या जा नहीं पाए, लेकिन प्रेम से हमें यहीं भगवान का साक्षात्कार हो रहा है। सब
रोम रोम में बसने वाले, रोम रोम में रमने वाले राम, ब्रह्मांड के हर कण कण में बसने वाले राम, आस्था जितनी बड़ी है उनकी उतनी ही एक जीवन शैली भी वो सिखाते हैं। इसीलिए भगवान ने अवतार लिया था। आप खुद राम कथावाचक हैं तो खुद आप बहुत अच्छे भजन भी सुनाते हैं। मैं उस किसी ऐसे भगवान श्री राम के आज के मौके पर कोई भजन की दो पंक्तियां आपके मुख से सुनना चाहूँगा।
जी ज़रूर, मैं आपको भगवान राम के भजन के दो पंक्तियाँ सुनाऊंगा, जिसमें भगवान के जो त्रेता युग का जो महाग्रंथ है रामायण, उसके बारे में कही गई है। संतों ने गाया है कि अगणित जीवों को तार रही है राम तुम्हारी रामायण, भूमि का भार उतार रही है राम तुम्हारी रामायण। रामायण मान सरोवर है, तुलसी की अमिट धरोहर है। रामायण मान सरोवर है, तुलसी की अमिट धरोहर है। हनुमत सदा रसपान करें, हनुमत सदा रसपान करें, हे राम तुम्हारी रामायण भूमि का भार उतार रही है राम तुम्हारी रामायण।
बिल्कुल, आज पूरी दुनिया जो परिकल्पना करती है कि हम सुखी रहें, संपन्न रहें, और तो एक जो उदाहरण दिया जाता है वो होता है राम राज्य का परिकल्पना का उदाहरण दिया जाता है। ऐसे हैं भगवान श्री राम। भगवान श्री राम के मंदिर के, उस जन्मभूमि मंदिर के पुनर्निर्माण का आज शिलान्यास हुआ है। ऐतिहासिक पल है और इस ऐतिहासिक पल को हर व्यक्ति आज कोरोना की वजह से अपने अपने घरों में ही जी रहा है। ऐसी थोड़ी सी बातचीत हम और भी साथ में उनसे बातचीत करेंगे। पूनम हमारे साथ में बातचीत करते हैं कि क्या भावनाएं आज के दिन उनकी रही।
बहुत अच्छा लग रहा है ये कार्यक्रम करके, सब मिलके ये हम कार्यक्रम कर रहे हैं। जब राम जी का जन्म हुआ था उस टाइम तो हमने ये सब नहीं देखा था, लेकिन आज वापस हमें ये लग रहा है कि जैसे आज राम जी का जन्म हुआ है। उस टाइम तो पता नहीं हम कहाँ थे, कौन सी योनि में थे, लेकिन आज मनुष्य जन्म हमारा सफल हुआ है, ये जो हमें देखने को मिला है। और ये हमारे पूरे हिंदुस्तान के लिए, पूरे देश के लिए बहुत खुशी की और गर्व की बात है कि हमारे पूरे देश में मंदिर बन रहा है राम जी का, और इससे हम लोग बहुत खुश हैं।
नारायण जी शर्मा का तिलकार्चन किया जा रहा है। आज उन्हें शिष्य उत्तराधिकारी नियुक्त किया जाएगा।
निरंजन संप्रदाय के रुपया वाले बालाजी मंदिर के महंत नथुदास जी महाराज अपना शिष्य उत्तराधिकारी नारायण जी शर्मा को बना रहे हैं। आज के दिन नथुदास जी महाराज अपना शिष्य के रूप में, उत्तराधिकारी के रूप में नारायण जी शर्मा को आशीर्वाद दे रहे हैं। इनके पश्चात इस गद्दी को ये संभालेंगे नथुदास जी महाराज। रुपया वाले बालाजी मंदिर जो कि निरंजन संप्रदाय से है के महंत हैं। मंदिर में सभी भक्तगण उपस्थित हैं। उनके सामने शिष्य नियुक्त किया जा रहा है। आरती की जा रही है नारायण जी शर्मा के। वैदिक परंपरा के अनुसार, गुरु शिष्य परंपरा के अनुसार शिष्य नियुक्त किया है नारायण जी को। भगवान श्री राम की जन्मभूमि पर भव्य मंदिर निर्माण के शिलान्यास आज के दिन हुआ है। ऐसा पावन अवसर है जहां दीपोत्सव मनाया जा रहा है। आज रुपया वाले बालाजी मंदिर में महंत नथुदास जी हमारे साथ में, जिन्होंने अपना उत्तराधिकारी शिष्य नारायण जी को बनाया, उनसे बातचीत करते हैं। क्या कहना चाहेंगे इस अवसर पर?
इस अवसर पर राम जन्मभूमि में जो मैं फंक्शन हुआ था उससे मुझे बहुत खुशी मिली, इसीलिए मैंने आज शिष्य का दिन चुना है।
आप जिस संप्रदाय से आते हैं, क्या आपकी क्या प्रथा है और उस हिसाब से आपने इनको शिष्य बनाया?
मतलब निरंजनी संप्रदाय से हैं हम लोग और वैसे राजगद्दी में बाजते हैं, बोलते हैं इसको। मैं महंत के जीवित में अगर उत्तराधिकारी में सौंपा जाता है ना तो उसको कंवर की पदवी दी जाती है और हमारे ख़त्म होने के बाद में ये महंत की गद्दी पे साधु संत बिठाएंगे इन लोगों को।
गुरु शिष्य परंपरा के
हाँ, गुरु शिष्य परंपरा के अंतर्गत मनाया गया।
गुरु शिष्य परंपरा के अंतर्गत निरंजनी संप्रदाय के महंत रुपया वाले बालाजी मंदिर के महंत नथुदास जी महाराज, जिन्होंने आज के इस सुअवसर और शुभ अवसर पर अपना उत्तराधिकारी शिष्य नारायण जी को भी नियुक्त किया है। आज भगवान श्री राम की उस जन्म पावन भूमि जहां पर वर्षों से इंतज़ार था, लगभग पाँच सौ से ज़्यादा वर्षों से लगातार संघर्ष और इंतज़ार था, और पूरी सनातन संस्कृति में आस्था रखने वाले दुनिया के हर प्राणी आज बहुत खुश है। भगवान श्री राम के उस स्थान पर मंदिर का पुनर्निर्माण होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कर कमलों से आज दोपहर बारह बजकर चौवालीस मिनट आठ सेकंड पर शिलान्यास किया गया। पूजा अर्चना विधिवत की गई। ऐसे शुभ अवसर के इस कार्यक्रम में हर कोई अयोध्या शरीक नहीं हो सकता था, लेकिन अपनी गली में ही दीपोत्सव मनाकर खुशियाँ मनाई गई। भगवान श्री राम में आस्था प्रकट की गई। ये था हमारा विशेष कार्यक्रम भगवान श्री राम के दीपोत्सव जो मनाया जा रहा है रुपया वाले बालाजी मंदिर से। मैं हूं नागेश कुमार कौशिक, अपने कैमरामैन सहयोगी अनिल प्रजापति के साथ आप सभी का धन्यवाद।